जय श्री महाकाल, जय माता रानी की। आप सभी का माता रानी कल्याण करे और आप सभी को सुखी रखे। इस वीडियो में आपको जिन से संबंधित ही साधना बताएंगे। जो जिन साधना करना चाहते हैं, हमने वैसे जिन साधना के ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और बहुत सारा उनको बताया है, फिर भी लोगों के कमेंट आते हैं जिन साधना पर। ज़्यादातर ज़्यादातर लोग हमें पूछते हैं वो जिन साधना पर और करण पिशाचनी पर और यक्षिणी साधना पर, इन तीन टॉपिक पर ज़्यादातर लोगों का पूछना रहता है। और कोई कोई तो जग संसारी पूरा मांग लेते हैं कि सब कुछ एक ही के साथ होना चाहिए और वो भी जल्दी होना चाहिए। ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो मैसेज करते हैं। अब वो क्या संभव है आप स्वयं समझते हैं। बात करते हैं इस वीडियो में जिन साधना पर। आप अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, आप सभी सहयोग करेंगे, आपको हाँ पूरी सहायता मिलेगी हमारी तरफ से। यहाँ पे हम क्या है, जो भी साधना है उनके बारे में कुछ अनुभव हासिल करते हैं। और हम मैं स्वयं भी साधक ही हूँ, लेकिन साधनाओं का कुछ सफ़र होता है, साधनाओं की जर्नी होती है। तंत्र एक ऐसा प्रयोग है जिसमें कुछ खोजें करनी पड़ती जाती है। खोजें करेंगे तो साधना शक्ति है उनके बारे में पता चलता है। ऐसे ही केवल केवल किसी की किताब पढ़ने से या किसी के कुछ उपदेश पढ़ने से या किसी का वीडियो देखने से या कुछ और करने से कुछ भी हासिल नहीं होता है, क्योंकि ये हमें पता है हम जिस तरीके से किसी शक्तियों की खोज करते हैं तो वो शक्तियाँ क्या है हकीकत में, उनका कुछ अनुभव होता है कि नहीं होता है। चाहे उन शक्तियों को सिद्ध करे या ना करे, लेकिन अगर कोई वास्तविक शक्तियाँ होती है तो उनका अनुभव अपनी लाइफ में होता है। जब वो अनुभव होता है तब जाके वो एक प्रमाणित माना जाता है कि हाँ ये शक्तियाँ हैं, इनकी सिद्धि हो जाएगी, अगर ऐसा करते हैं, इतना हुआ है तो आगे भी कुछ हो जाएगा। तो इसी कड़ी में आपको बता रहे हैं कि आप अगर साधना करना चाहते हैं, जिन साधना करना चाहते हैं, तो आप जिन साधना कैसे करेंगे। सबसे पहले तो आपको जो ही मैंने पहले भी बताया कि आपको एकांत जगह की ज़रूरत होती है। जिन साधना एक विशेष साधना होती है जो परिवार के साथ में करने से परिवार के साथ में भी अहित होता है और ज़्यादातर होता ही है, ये इस बात को समझना है। इसलिए आपको ये एकांत रूप में करनी चाहिए, क्योंकि जब ये साधनाएं करते हैं तो मान लीजिए आप स्वयं साधक हैं और आपके तो सुरक्षा है, आपके पास तो सब कुछ है, आप तो साधक है, तो आप पर वो अटैक भी जितना करेगा उतना होगा नहीं। लेकिन आपके आसपास जो भी लोग होते हैं, परिवार के कुछ होते हैं, उन पर वो शक्तियाँ होती है जो जल्दी अटैक कर देती हैं। अगर वो अटैक करती है और वो कोई असुरक्षित परिवार का मेंबर है, अंदर उसके शरीर में, उसकी बॉडी में अगर वो शक्ति घुस जाती है तो फिर उसको निकालना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है। इस बात को भी समझना है।
क्योंकि कोई शक्तियाँ होती हैं वो उनको बुलाया तो जा सकता है, लेकिन उसको वापस भेजना बड़ा मुश्किल होता है। और कभी कभार ये होता है कि लाइफ निकल जाती है लेकिन वो शक्तियाँ नहीं निकलती है। आज भी ऐसा बहुत से लोगों के साथ में हुआ है और अभी भी भुगत रहे हैं कई लाखों लोग ऐसे हैं। तो आप इस बात को समझे फिर ही जिन साधना करें। अगर आप करते हैं, आप सब उस बारे में जानकारी ज़्यादा रखते हैं तो अच्छी बात है। मैं आपको ये बताऊंगा कि जिन साधना अगर आप करना चाहते हैं तो आप सुरक्षा के साथ में सूरह मुजमिल होता है। सूरह मुजमिल जो कुरान के आयतें हैं, उन आयतों को आपको रोज़ाना चिल्ला करके, यानी रोज़ाना आप जिस समय पर करते हैं उस समय आप जुम्मेरात से उसको शुरू करें। और अपने को उसे मानना है कि 7 जुम्मेरात या 11 जुम्मेरात तक इतना अपने को उसका एक शिला करने का समय लेना है। और ये फिर आपको रोज़ाना उसमें जाके करना है। अगर रोज़ाना वहाँ नहीं जा सकते हैं जहाँ पे आपकी कोई शमशान या ऐसी कोई जगह है, तो आपको क्या करना है कि हर जुम्मेरात को वहाँ जाना है, यानी गुरुवार की रात्रि को वहाँ पे जाना है। या और वहाँ जाके क्या करना है कि साधना हर गुरुवार को ही करना है, लेकिन बीच का जो साप्ताहिक समय होता है, 7 दिन का बीच का समय होता है, वो आपके घर पे या आपके कमरे में कर सकते हैं। अगर वहाँ पे नहीं जा सकते हैं तो इस बात को समझना, अगर जा सकते हैं तो बेहतर है। ये आपको क्या करना है कि 7, जैसे गुरुवार आपने कह दिया कि 7 गुरुवार तक आप करेंगे तो 7 गुरुवार में हो जाता है लगभग 40 दिन के आसपास का समय हो जाता है इतना, तो उतने समय तक वो करना है। और रोज़ाना ये आपको कम से कम 121 बार इनका पाठ करना है, सूरह मुजमिल होता है उसका। उसके बाद में अगर आपको कोई जिन्नात जिन से संबंधित अगर आपके पास कोई स्पेशली कोई आयत है तो उसका भी आप अमल है तो उसका भी आप कर सकते हैं, आयत है तो भी कर सकते हैं। और फिर उसके बाद में आप चाहे तो 7 या 11 बार उसका भी वापस सूरह मुजमिल भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप सूरह फातिहा का भी सहारा ले सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी मैं आयतें मानता हूँ उनको, बहुत अच्छी आयतें हैं जो आप अगर ये इसका सिल्ला करते हैं केवल सूरह फातिहा का अगर आप 40-41 दिन का करते हैं तो खुदा ने चाहा तो आप एक हमिल बन जाते हैं उसमें। उसमें क्या होता है फिर आप किसी का अगर कुछ दम करके या किसी प्रकार का कोई ऐसा है कि जिसको आप ठीक करना चाहते हैं, कोई किसी की बीमारी वगैरह है तो उसको भी आप उससे ठीक कर सकते हैं। और एक आता है कि सूरह जिन्न वगैरह के पाठ होते हैं, आयतें होती है, उनका भी अगर करते हैं तो उसमें क्या होता है कि अगर इनसे जिन्नातों की सुरक्षा भी होती है और उनको काबू में भी किया जाता है। ये बहुत सारे उनके कुछ इस्लामिक धर्म के अनुसार उनके प्रयोग होते हैं, जो आपको यहाँ वीडियो में इतने सारे बताना बहुत मुश्किल रहेगा। लेकिन मैं यही कहूँगा कि अगर आप जिन साधना करना चाहते हैं तो सूरह मुज़म्मिल और सूरह फातिहा है, इन दोनों में से किसी का एक का सहारा आप ले सकते हैं। इसके अलावा सूरह इखलास भी है, लेकिन आप सूरह फातिहा सूरह मुज़म्मिल का अगर सहारा लेके जिन साधना करते हैं तो वो जिन साधना होती है वो जल्दी सिद्ध होती है। इस बात को आपको समझना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर आगे से आगे शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी ज़्यादा कुछ आ, इतना सारा कुछ करने की इसमें ज़रूरत नहीं है कि आपको वो हवन करना है कि आप वो करना। आप इसमें ये है कि आप जैसे धूप वगैरह होता है, लोबान धूप वगैरह, तो वो आप सुलगा सकते हैं, उसमें अच्छा रहेगा। वो करने से शक्तियाँ होती है, वो थोड़ी आकर्षित भी होती है साधक के प्रति। इसके अलावा जहाँ पे भी आप ये साधनाएँ करते हैं, ये इन शक्तियों को बुलाते तो वहाँ पे एक या तो आप किसी का तेल का वगैरह दिया जला दीजिएगा। अगर दिया नहीं जलाते तो कैंडल होती है, वाइट कैंडल वगैरह आप वहाँ पे जला के वो साधना आरंभ करें। और ये अगर किसी कब्रिस्तान के सहारे या कब्रिस्तान में बैठ के करते हैं तो ये शक्तियाँ होती है जल्दी सिद्ध होती है और जल्दी आपको एक दो दिन के अंदर इनका प्रभाव आपको दिखाई दे सकता है। दूसरी बात ये होती है कि आपकी अगर सुरक्षा अगर मजबूत नहीं है तो ये आप पर अटैक करती है और आपको वहाँ से भगाने में, डराने में, मारने में आगे बढ़ जाती है, तो फिर आपको पागल कर देती है। ऐसे बहुत सारे ऐसे किस्से होते हैं कि आप उनको का काबू में करने से पहले ही वो आपको काबू में कर देते हैं। तो इस बात को समझना है कि उनको काबू में कैसे करना है। अगर आपको किसी प्रकार की कोई सहायता वगैरह है चाहिए तो आप व्हाट्सएप वगैरह पर संपर्क कर सकते हैं। जय श्री महाकाल।